हाँ जी दोस्तों, अब हम नया चैप्टर आपके पास में स्टार्ट करने जा रहे हैं ICAI module बैच के अंदर। हमने दो तीन चैप्टर ऑलरेडी प्रोवाइड कर रखे हैं और आपके पास में सारे के सारे जो है हमने एक प्लेलिस्ट में ऐड करवा दी है और प्लेलिस्ट की लिंक इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप बॉक्स आप चेक करेंगे तो वहाँ पे आपको क्या मिल जाएगी सर, प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी। उस पर क्लिक करते ही आप प्लेलिस्ट में पहुँच जाएंगे और वो सारे चैप्टर्स के इलस्ट्रेशन हो चाहे प्रैक्टिकल क्वेश्चन हो उसका सॉल्यूशन देख सकते हैं। ये amalgamation चैप्टर आपका स्टार्ट हो रहा है। ये amalgamation भी, भी आपके पास में जितने वीडियो प्रोवाइड होंगे सारे के सारे प्लेलिस्ट में ऐड हो जाएंगे और वहाँ जाके आप जो है देख सकते हैं करके, ठीक है। आ जाइए amalgamationofacompanies आपके पास में ये चैप्टर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। इलस्ट्रेशन नंबर वन पार्ट पे इसके आ जाते हैं और देख लेते हैं कि इलस्ट्रेशन नंबर वन क्या कहता है आपके पास में। Illustration number one amalgamation of the company कहते हैं आपके पास में कि एस लिमिटेड करके जो है कोई कंपनी है जो कि एब्जॉर्ब कर लेती है बाय पी लिमिटेड। अच्छा, एब्जो-, एस लिमिटेड एब्जॉर्ब हो जाती है पी लिमिटेड के द्वारा। अच्छा, ऐसा लिखा है कि S limited is absorbed by P limited. बहुत बढ़िया। कहते हैं एस लिमिटेड की कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दे रखी है और वो आप जो है यहाँ पे कंसिडर करेंगे। कहते हैं आपके पास में सबसे पहले सन्ड्री असेट वगैरह दे रखा है। शेयर कैपिटल में दो चीज़ें हैं, preference share, equity shares, reserve आपके पास में है और डिबेंचर, ट्रेड पेबल जैसी कोई अदर चीज़ें भी आपके पास में है। मेन चीज़ की बात करें तो सर एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपके पास में गिवन है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में कहता है कि पी लिमिटेड जो है वो एग्री करता है कुछ चीज़ों के बारे में और कुछ चीज़ों के बारे में वो आपको यहाँ पे गिवन है। कौन कौन सी अच्छी चीज़ें हैं। कहता है सबसे पहले तो कहता है कि इशू करेंगे नाइन परसेंट डिबेंचर्स आपके पास, सॉरी नाइन परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स आपके पास में, डिबेंचर का तो नीचे पॉइंट है। कहता है कि इशू करेंगे nine percent preference shares of the hundred rupees is, कहता है in the ratio three shares of P limited for four shares in S limited करके। ठीक है सर, तो सबसे पहले तो कहता है प्रेफरेंस शेयर होल्डर के लिए काम खत्म कर दिया है। ठीक है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर के लिए काम खत्म कर दिया। कैसे है अभी हम, अ, इन अब राइटिंग हम जो है चीज़ें कर लेंगे कैलकुलेट, क्या कहना चाहता है सबसे पहले एक बार रीड कर लेते हैं। इसके बाद सेकंड पॉइंट कहता है कि इशू करेंगे डिबेंचर होल्डर को। ठीक है जी, कहता है ये पॉइंट आपके पास में डिबेंचर होल्डर्स के लिए है। कहते हैं इशू करेंगे डिबेंचर होल्डर को एट परसेंट मॉर्गेज वाले डिबेंचर इशू कर देंगे जिनकी, अ, वैल्यू रहेगी ninety six in the lieu of six percent debenture in S limited. अच्छा, एस लिमिटेड में आप एक बार चेक करेंगे तो सिक्स परसेंट डिबेंचर दिखेंगे। इसके बदले कहा गया है कि सर एट परसेंट मॉर्गेज वाले डिबेंचर आपको इशू कर दिए जाएंगे।
ठीक है, क्योंकि आपके पास में देख ही रहे सर पी लिमिटेड जो है वो एब्जॉर्ब कर चुकी है एस लिमिटेड को, तो ऑब्वियसली उनकी जो सिक्योरिटीज़ है वो चेंज हो जाएगी अब से। तो वही चीज़ आपके पास में करी गई है। कहता है कि प्रेफरेंस शेयर के बारे में सबसे पहले काम खत्म कर दिया कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर को यहाँ पे हम शेयर्स दे देंगे और रेशियो भी आपके पास में दे दिया है कि ratio in the ratio of three shares of P limited आपको मिलेंगे चार शेयर ऑफ एस लिमिटेड के बदले। ठीक है, वो कैलकुलेशन अभी करेंगे आपके पास में। उसके बाद डिबेंचर होल्डर का सेटल कर दिया, कहता है कि एट परसेंट मॉर्गेज वाले डिबेंचर आपको प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद कहता है कि सर आपके पास में to pay twenty rupees per share in case and to issue six equity shares of hundred rupees each आपके पास में at the market value one twenty five in lieu of every five shares held in S limited. पाँच शेयर्स के बदले आपको क्या मिलेंगे सर, सिक्स शेयर्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। सौ रुपये वाले हैं उसकी फेस वैल्यू, बाकी उसकी मार्केट वैल्यू 125 के हिसाब से। तो ऑब्वियसली मार्केट वैल्यू पे ही आपके वैल्यू के हिसाब से ही शेयर्स प्रोवाइड करे जाएंगे। कैलकुलेशन अभी करेंगे आपके पास में। और कहता है कि एज्यूम करिए कि जो लाइबिलिटी है वो ट्रेड पेबल आपके पास में, ठीक है, आपके पास में वो चीज़ कोई दिक्कत नहीं है। कहता है कि परचेज कंसिडरेशन आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है सर। परचेज कंसिडरेशन कैलकुलेट करने के लिए मेनली आपके पास में दो ही मेथड होती है, वैसे तीन चार मेथड आपके पास में, लेकिन जनरली आपके पास में दो ही मेथड अप्लाई होती है, क्योंकि यहाँ पे आपके पास में देखें तो इन्फॉर्मेशन के हिसाब से शेयर होल्डर को क्या क्या चीज़ें गिवन है वो इन वैल्यू हमें पता है। प्रेफरेंस शेयर होल्डर को वैल्यू में पता है कि सर आपके पास में तीन शेयर्स प्रोवाइड किए हैं चार के बदले। डिबेंचर होल्डर, डिबेंचर होल्डर तो खैर आपके पास में दिए गए हैं, इन वो भी इन वैल्यू पता है, लेकिन देखेंगे चीज़ें। उसके बाद क्या था इक्विटी, इक्विटी में भी वैल्यू पता है सर 125 के हिसाब से सौ रुपये के शेयर है, 125 हिसाब से आपको दिए गए। तो इन शॉर्ट क्या मैं ये कह सकता हूँ कि शेयर होल्डर्स को जो जो चीज़ें गिवन है, ठीक है, हम जो हम दे रहे हैं पी लिमिटेड करके, पी लिमिटेड जो दे रही है शेयर होल्डर को, वो इन वैल्यू हमें पता है सर, बिल्कुल इन वैल्यू पता है। अभी हम कैलकुलेशन भी कर लेते हैं, चलिए। तो कहता है इन वैल्यू पता है तो आपके पास में मेथड कौन सी अप्लाई होगी? सीधी सी बात है, एक ही वैल्यू आपके, एक ही मेथड आपके पास में अप्लाई हो सकती है। और वो मेथड के बारे में आपके पास में यहाँ पे थियरी में भी लिखा है। कहता है कि सर नेट पेमेंट मेथड, एक आपके पास में नेट असेट मेथड, ये नहीं दो आप पे आपके पास में बेस मेनली क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, दूसरा होगा वो हम डिस्कस करेंगे आगे Illustration में है। लेकिन कहता है कि सर मेनली आपके पास में नेट पेमेंट मेथड और net asset method. Net payment method का मतलब होता है कि जो शेयर होल्डर्स है आपके पास में, ठीक है, कंपनी के, उन्हें जो आपको दिया गया है पेमेंट, चाहे वो आप शेयर्स के फॉर्म में दे रहे, कुछ भी चीज़ें दे रहे, बेसिकली केस दे रहे, शेयर्स दे रहे, डिबेंचर्स दे रहे, क्या उनकी वैल्यू आपको पता है? मतलब कि जो दिया शेयर होल्डर को उसकी वैल्यू पता है तो नेट पेमेंट मेथड अप्लाई हो जाएगा।
और उसकी वैल्यू वगैरह कुछ पता नहीं है तो नेट असेट मेथड अप्लाई हो जाएगा। दोनों मेथड पे आपके पास में Illustration गिवन है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपके पास में सबसे पहले चेक करें तो हमें लग रहा है कि सर हमें वैल्यू पता है, एक बार के लिए कैलकुलेशन भी कर लेते हैं ताकि हमें एकदम से कंफर्म हो जाए कि हाँ जी एकदम से हमें पास में क्या है सर पता है हमारे पास में वैल्यू। कहते हैं प्रेफरेंस शेयर होल्डर कहता है कि चार शेयर्स के बदले में तीन मिल जाएंगे। Total preference share number of preference share है कितने, कहते हैं आपके पास में number of preference share two thousand है, ठीक है, तो चार के बदले तीन मिल जाएंगे आपके पास में, तो exactly number of preference shares मिलेंगे कितने, कहता है कि सर चार के बदले तीन मिलेंगे तो दो हज़ार के बदले कितने, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इक्वेशन भी बन जाएगा यहाँ पे अगर कहे तो इक्वेशन भी आपके पास में यहाँ पे बन जाएगा किस तरीके का, कहते हैं कि सर चार शेयर्स के बदले तीन शेयर्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो कहता है टोटल आपके पास में एस लिमिटेड के पास शेयर्स है कितने, टोटल टू थाउजेंड शेयर्स है, तो टू थाउजेंड के बदले कितने मिलेंगे आपके पास में, ठीक है, कितने मिलेंगे, और उसकी वैल्यू सौ रुपये ही, उसमें कोई चेंजेस नहीं है आपके पास में, वो भी कहा गया, ठीक है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, आपके पास में आंसर आ जाएगा। मैं काम करता हूँ, सॉल्यूशन भी आपको साथ साथ यहाँ पे साइड में जो है आपको दिखाते रहता हूँ ताकि आपके पास में वो चीज़ साथ साथ ही कंप्लीट कर होती रहे। तो मैं ये कह रहा था कि सर प्रेफरेंस शेयर की कैलकुलेशन यहाँ पे आपने अभी तक तो कैलकुलेशन कर भी ली होगी। कहते हैं कि सर टू थाउजेंड इंटू थ्री करेंगे divide by four cross multiply, ये तो बचपन में पढ़े थे ये ऐसी कैलकुलेशन कि चार पे तीन तो दो हज़ार पे कितना, तो दो हज़ार into three divide by four, कहता है two thousand into three divide by four कर देंगे तो नंबर ऑफ शेयर्स मिल जाएंगे कि पंद्रह सौ शेयर्स पी लिमिटेड प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। और वो कौन से भाई आपके पास में पंद्रह सौ प्रेफरेंस शेयर्स है आपके पास में, तो पी लिमिटेड पंद्रह सौ आपके पास में प्रेफरेंस शेयर प्रोवाइड करेगा दो हज़ार शेयर्स के बदले आपके पास में, ठीक है। दो हज़ार शेयर्स के बदले कितने प्रोवाइड करे जाएंगे सर, पंद्रह सौ शेयर्स आपके पास में प्रोवाइड किए जाएंगे। और उसकी वैल्यू आपको ऑलरेडी गिवन है, कहता है सौ रुपये के हिसाब से। अगर कोई दूसरी वैल्यू होता तो खुद क्वेश्चन बता देता, और प्रेफरेंस शेयर में तो जनरली ऐसा कुछ होता नहीं, इक्विटी में जनरली वो देते रहता है कि सर मार्केट वैल्यू इतना है तो मार्केट वैल्यू कंसीडर करना होता है, लेकिन प्रेफरेंस शेयर में जनरली एक ही उसकी फेस वैल्यू वही आपके पास में माना जाता है वैल्यू, ठीक है। तो कहता है कि सर सौ रुपये के हिसाब से है तो यहाँ पे अमाउंट दे दिया जाए, तो क्या यहाँ से अमाउंट निकाल सकते हैं कि सर प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कितना अमाउंट पे किया गया? बिल्कुल पंद्रह सौ शेयर्स है, सौ रुपये के हिसाब से है, तो क्या वैल्यू निकाल सकते हैं? बिल्कुल वैल्यू निकाल सकते हैं, आपके पास में वैल्यू आ जाएगी सर कितनी, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। तो प्रेफरेंस शेयर की वैल्यू पता है। देखिए हर एक शेयर होल्डर को जितना प्रोवाइड किया गया है उसकी अगर वैल्यू पता है तो ये आपके पास में नेट पेमेंट मेथड है। अगर एक भी चीज़ की वैल्यू नहीं पता है ऐसा हुआ तो तुरंत हमें मेथड बदलना पड़ेगा, नेट असेट मेथड पे जाना पड़ेगा। इसलिए देखिए मैं हर एक शेयर होल्डर की सबसे पहले कैलकुलेशन कर रहा हूँ।
और शेयर होल्डर में मतलब दो ही होते हैं, प्रेफरेंस शेयर होल्डर और इक्विटी। तो सबसे पहले मैं वही कैलकुलेशन कर रहा हूँ कि उनको जो प्रोवाइड किया क्या उसकी वैल्यू पता है। अगर उसकी वैल्यू पता है तो फिर उस दूसरे में आपको घुसने की ज़रूरत नहीं, वो नेट पेमेंट मेथड है आपके पास में। तो सबसे पहले मैंने प्रेफरेंस शेयर होल्डर के बारे में कंफर्म किया, तो यहाँ पे तो कंफर्म हो गया कि इनकी वैल्यू मुझे पता है, कहता है पंद्रह सौ शेयर्स प्रोवाइड करे है और वैल्यू भी गिवन है, कहता है सौ रुपये के हिसाब से, तो एक लाख पचास हज़ार। तो सबसे पहले ये चीज़ मुझे पता है, तो सबसे पहले मैंने एक लाख पचास हज़ार लिख दिया साइड में कि प्रेफरेंस शेयर होल्डर को जो भी प्रोवाइड किया गया उसकी अमाउंट पता है मुझे, ठीक है सर। इसके बाद मैं शेयर होल्डर की सबसे पहले कैलकुलेशन करूंगा ताकि मैं मेथड को डिसाइड कर पाऊँ। तो डिबेंचर की बात करेंगे, डिबेंचर को अभी साइड में रखते हैं। सबसे पहले शेयर होल्डर जितने भी प्रेफरेंस का काम हो चुका है, अब इक्विटी पे आ जाते हैं सर। ये इक्विटी पे क्या कहता है सर, इक्विटी में ऐसा कहता है कि बीस रुपये वाले शेयर्स है, ठीक, सॉरी आपके पास में जितने भी शेयर्स है आपके पास में बीस रुपये तो केस में ही प्रोवाइड करने हैं। तो जितने भी नंबर ऑफ इक्विटी शेयर्स है आपके पास में, कितने शेयर्स है आपके पास में, फाइव थाउजेंड। तो कहता है कि सर सबसे पहले तो बीस बीस रुपये केस में प्रोवाइड करेंगे, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो सर इनको आपके पास में इक्विटी शेयर होल्डर जो है एस लिमिटेड के, ठीक है, सबसे पहले तो यहाँ पे दो चीज़ें प्रोवाइड होगी, आप देख रहे हो अपने प्रोविजन पढ़ा, कहता है केस भी प्रोवाइड करेंगे, थोड़ा सा केस प्रोवाइड करेंगे बेसिकली, और रिमेनिंग के लिए कहता है कि सर शेयर्स भी प्रोवाइड कर देंगे। तो इक्विटी के बदले इक्विटी प्रोवाइड करने की भी बात हुई है और थोड़ा सा केस भी प्रोवाइड करेंगे आपके पास में। तो कहता है कि केस कितना प्रोवाइड करेंगे, वो तो कह रखा है कि सर बीस रुपये पर शेयर्स के हिसाब से। टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं sir, total number of share पाँच हज़ार है, ठीक है, five thousand number of shares है, तो फाइव थाउजेंड इंटू बीस कर देंगे, केस का अमाउंट तो मिल गया आपके पास में, ठीक है, केस का अमाउंट तो मिल गया आपके पास में, ठीक है। अगर ये जो शेयर्स प्रोवाइड करे गए उसकी भी वैल्यू पता है तो ये मुझे कंफर्म हो जाएगा कि सर ये नेट पेमेंट मेथड है, और नेट पेमेंट मेथड है तो सीधी सी बात है हमें शेयर होल्डर का जो पेमेंट होती है वही कंसिडर करनी होती है, फिर, फिर आपको डिबेंचर पे जाना ही नहीं पड़ेगा, ठीक है। डिबेंचर को कब कंसिडर किया जाता है, नेट असेट मेथड में। नेट पेमेंट मेथड में कहा गया है कि सर शेयर होल्डर को जितना पेमेंट हुआ है वही आपका परचेज कंसिडरेशन है। कहता है शेयर होल्डर को जितना भी पेमेंट हुआ है क्या उसकी वैल्यू आपको पता है, तो वो नेट पेमेंट मेथड है, और वो नेट पेमेंट मेथड है तो सिर्फ और सिर्फ आपको शेयर होल्डर को जो भी पेमेंट हुआ है उसका टोटल कर लेना है, वही आपके पास में क्या हो गया सर, परचेज कंसिडरेशन। तो बस मैं एक ही चीज़ पे अभी यहाँ पे अटका हूँ, शेयर का अगर जो शेयर हमने प्रोवाइड किए शेयर के बदले, ठीक है, एस लिमिटेड के इक्विटी शेयर्स के बदले पी लिमिटेड ने अपने इक्विटी शेयर्स दिए, क्या उसकी वैल्यू पता है? अगर उसकी वैल्यू पता है तो मेरा काम हो गया, काम ही खत्म हो गया, बेसिकली टोटल कर दूंगा, परचेज कंसिडरेशन आ जाएगा, ठीक है। तो एक बार के लिए रीड करते हैं क्या चीज़ वापस से एक बार क्या चीज़ के है। कहता है कि पे करा है ट्वेंटी रुपीज़ पर शेयर के हिसाब से केस हमने, ठीक है, तो वो तो हमने कर दिया सिर्फ फाइव थाउजेंड इंटू ट्वेंटी। आगे क्या कहता है, एंड कहता है, एंड आपके पास में उसी के साथ और भी कुछ प्रोवाइड करेंगे। बीस रुपये तो सिंपली छोटी मोटी अमाउंट हमने केस में आपके पास में प्रोवाइड कर दी।
आगे कहता है कि इशू कर देंगे six equity shares hundred rupees वाले बेसिकली, ठीक है, जिसकी मार्केट वैल्यू 125। अगर मार्केट वैल्यू गिवन है तो मार्केट वैल्यू ही कंसिडर करेंगे, सीधी सी बात है, ठीक है। 125 का शेयर है, 100 रुपये में थोड़ी ना देंगे, 125 का शेयर है तो 125, कंपनी अपना नुकसान थोड़ी ना करेगी, तो 125 का शेयर है 125 में मिलेगा, हालांकि उसकी फेस वैल्यू 100 रुपये है, ठीक है सर, ये चीज़ भी आपके पास में क्लियर। इसके बाद कहता है कि फोर आपके पास में five shares in S limited, तो 5 शेयर्स के बदले 6 मिल जाएंगे आपके पास में, 125 वाले हैं, ठीक है सर। तो 5 शेयर्स के बदले 6 मिल जाएंगे, तो शेयर्स के लिए कैलकुलेशन थोड़ी सी करनी पड़ेगी और वो कैलकुलेशन हम यहाँ पे कर लेते हैं सर, ठीक है। कहते हैं कि सर 5 शेयर्स ऑफ एस लिमिटेड के बदले 6 मिलेंगे, बहुत बढ़िया, ठीक है, एक एक्स्ट्रा दे रहे हैं आपके पास में। कहता है नंबर ऑफ इक्विटी शेयर है कितने टोटल, कहता है 5000 शेयर्स है, तो 5000 शेयर्स के बदले टोटल मिलने कितने हैं सर, टोटल मिलने कितने हैं, कहता है कि सर 5000 इंटू छः डिवाइड बाई पाँच, ठीक है, तो कहता है 6000 शेयर्स आपको मिलेंगे और उसकी वैल्यू क्या है सर 125, ठीक है। ऑलरेडी थोड़ा सा कैश तो आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुके हैं, कहता है 5000 इंटू ट्वेंटी, थोड़ा सा कैश तो इक्विटी के बदले ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुके हैं, कितना सर 1 लाख, ठीक है, 1 लाख रुपीज़ तो ऑलरेडी सबसे पहले कैश में प्रोवाइड करा, उसके बदले वापस से सर इक्विटी भी प्रोवाइड किया जिसकी वैल्यू आपको ऑलरेडी पता है सर, क्वेश्चन के हिसाब से पता लग चुके हैं six thousand into one twenty five, तो आपके पास में ये चीज़ भी क्लियर हो जाएगी। कहता है seven lakh fifty thousand rupees आपके पास में, seven lakh fifty thousand rupees. तो क्या मुझे शेयर्स की वैल्यू, दोनों शेयर्स की वैल्यू पता है? आंसर is yes. तो ये नेट पेमेंट मेथड है, और जब नेट पेमेंट मेथड होता है तो शेयर होल्डर को कितना पेमेंट हुआ बस यही देखा जाता है। तो कहता है प्रेफरेंस शेयर होल्डर को कितना पेमेंट हुआ one lakh fifty thousand, equity share holder को कितना पेमेंट हुआ, कहता है कि कैश भी पे किया और कुछ इक्विटी शेयर्स भी पे किए, तो क्या इक्विटी शेयर्स की वैल्यू पता है? आंसर is seven lakh fifty thousand. तो तीनों चीज़ का टोटल करना है, परचेस कंसिडरेशन आपके हाथ में, ठीक है। तो कहता है 1 लाख शेयर्स आपने 1 लाख तो कैश पेमेंट कर दिया और शेयर्स प्रोवाइड किया जिसकी वैल्यू सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड है, टोटल आपके पास में 10 लाख आ गया, वो क्या आ गया परचेस कंसिडरेशन, काम खत्म आपके पास में, ठीक है। साइड में ये चीज़ भी लिखते रहिए कि आपके पास में हमने जो है प्रेफरेंस शेयर प्रोवाइड की है, ठीक है, 9% प्रेफरेंस शेयर यहाँ पे प्रोवाइड करें, ये कैश प्रोवाइड किया है और ये इक्विटी शेयर्स प्रोवाइड करें, काम खत्म आपके पास में हो जाता है, ठीक है। कुछ यहाँ पे नोट्स भी लिख रखी है, नोट्स तो मैंने जो वही आपको समझा है वही नोट्स यहाँ पे लिखी गई है। ध्यान रहे दोस्तों, नेट पेमेंट मेथड होता है तो फिर डिबेंचर को इग्नोर कर देंगे, क्योंकि डिबेंचर को क्या पेमेंट किया वो परचेस कंसिडरेशन का पार्ट नहीं बनता नेट पेमेंट मेथड में।
अगर यहीं पे अगर नेट असेट मेथड हो जाता तो सर उनका भी यहाँ पे कंसिडरेशन देखना पड़ता, क्योंकि वहाँ पे हम क्या करते हैं सर असेट माइनस लाइबिलिटी, तो सारी चीज़ों को कंसिडर करना पड़ता है। उस पर भी क्वेश्चन है आपके पास में, नेक्स्ट आपके पास में इलस्ट्रेशन आएंगे उसमें है आपके पास में नेट असेट मेथड पे भी question. I think next question ही होगा आपके पास में, देख लेंगे, लेकिन क्वेश्चन है वो कंफर्म है आपके पास में, ठीक है। तो ये आपके पास में Illustration नंबर वन कंप्लीट हो जाता है, इसके बाद Illustration नंबर टू पे चलेंगे।